आज बाबा के पास वतन में भूबले करके पहुँची आज जाने के साथ बाबा ने अनेक प्रकार के तारें दिख लाई कुछ स्थूल दिखाई देती थी, कुछ सूक्चम दिखाई देती थी तो मैंने बाबा को कहा की बाबा आज यह दुरस से दिखा रहे है इसका मतलब क्요 है हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो बाबा ने कहा की बच्ची बहुत ध्यान से देखना इन तारों का भी बड़ा गेहरा गुहर राज है और इसे ही तारों से ही सब कुछ चलता है फिर बाबा ने एकदम द्रस से मर्ज किया बाबा ने दिखाया कि बच्ची आज की दुनिया आज का समय जैसे बिजली का तार होता है टेली फोन का तार होता है हर चीज कोई भी चीज चलाते हैं कोई भी साधन अपनाते हैं सब तार से चलती है यदि ठीक से लाइन जूड़ी नहीं होगी तो वो ओन ओफ होता रहेगा तो बाबा ने कहा कि इसी प्रकार आप बच्चों की बुद्धी की जो तार है बाबा ने कहा हुए तार तो फिर भी इस्तुरीती में दिखाई देती है पर बुद्धी रूपी तार सुक्षम जहां भी बैठे जिस स्थान पर भी बैठे जिस हाल में भी बैठे हाल माना कोई हौल की बात नहीं बाबा कह रहे है कोई भी परिस्ति में तो बाबा ने कहा उन बच्चों का बुद्धी की लाइन बुद्धी की तार बाबा से जुड़ जाए यदि बाबा ने कहा कोई परिस्ति आती है जैसे उस तार में कभी कोई प्रकार की लीकेज होती है तो जलता नहीं है तो बाबा ने कहा कि ऐसे बच्चों के पास कोई परिसिती की तार ठोड़ी भी कटी होगी तो बाबा से जुड़ नहीं सकती है इसलिए अभी बाबा के बच्चों को बिशेस इस चीज का अभ्यास करना है जिस प्रकार इस थूल चीज़ें तारों के आधार पर चलती है तो बाबा के साथ में भी हम बच्चों का उसी प्रकार बुद्धी की लाइन जूड़ी रहे क्योंकि बाबा ने कहा वैद तारें फिर भी देखने में आती है पर यह याद रूपी बुद्धी की तार देखने में नहीं आती पर बाबा ने कहा बाबा के बच्चों की चलन से ब्योहार से कर्तब से उनके नेनों से रोहानियत से बाबा ने कहा वे रोहानियत की जो चलन भी चलते हैं बच्चे उससे मालूम परता है इन बच्चों की कितनी बुद्धी की तार बाबा से जुड़ी हुई है तो बाबा ने कहा आज सत्गुरु बार का दिन है तो बाबा विसेश बच्चों के पास भी चक्कल लगाने के लिए जाते हैं और विसेश यह भी देखते हैं कि सद्गुरु बार के दिन विशेज बच्चों की तार भी बाबा से जुड़ी होती है क्योंकि कई स्थानों पर अम्रद बेले से भाबा के प्रती भोग बनाते हैं, भोग रखते हैं, भोग सजाते हैं तो बाबा ने का उस भोग में भी वो भावना और सक्ति भर जाती है तो बाबा ने आज विशेश ये संदेश सुनाया और बाबा के सन्मुक तो कई आत्माओं की भी याद दी तो बाबा ने भी उन्हें बड़े प्यार से बड़े स्ने के साथ इमर्ज किया और बड़े प्यार से बाबा ने उनको इमर्ज करते मदवन का भोग पूंदी स्विकार कराया बाबा ने का बाबा के घर के एक एक कणे का भी बहुत बड़ा महत्व है एक कणा भी जैसे मंदिर में एक कणा दाना एक बूंद की अमरत का भी महत्व है तो बाबा के घर में तो बाबा ने कहा एक का सो गुना बाबा अपने बच्चों को भोग के द्वारा भी अनेक सक्ति देते हैं और बच्चे भी उस सक्ति का अनभव करते हैं ऐसे कहते वे बाबा ने बड़े प्यार से भोग भी स्विकार किया और सबी फेर भाई भेनों को बाबा ने बहुत बहुत सिने भरी याद प्यार दिया बाबा का याद प्यार लेते वे नेचे पहुँचेगे ओम शान्ति एवा झाल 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 झाल